नमस्कार, वंस अगेन asit world में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे बहुत ही चर्चित चेहरा जो देश में आज फैला हुआ नाम धीरेन्द्र शास्त्री जी का और मैजिशियन सुहानी शाह का। अब आप खुद फैसला कीजिए कि कौन जान लेता है मन की बात, पंडित धीरेन्द्र शास्त्री या magician Suhani Shah. Social media पर यह संग्राम छिड़ा हुआ है। लोग कहते हैं कि अंधविश्वास या चमत्कार। अब धीरेन्द्र शास्त्री धर्म से जोड़ते हैं और सुहानी शाह सो कला से या शिक्षा से। सुहानी शाह के बारे में हल्का से बताऊँ कि बचपन में उनकी प्राइमरी एजुकेशन हो पाई, किसी तरह का ग्रेजुएशन या किसी तरह का डिग्री इनके पास नहीं है, फिर भी आज देश की नंबर वन मैजिशियन बनी हुई हैं। पाँच सात साल की उम्र से ही मैजिशियन शो करती आ रही हैं। और सबसे बड़ी बात है कि संदीप महेश्वरी के शो में जाने के बाद इनका नाम काफ़ी तेज़ से हाईलाइट हो रहा है। इसकी काफ़ी चर्चा हो रही है कि सोशल मीडिया पर भी लोग इसकी खूब चर्चा कर रहे हैं और इसके केंद्र में है पंडित धीरेन्द्र शास्त्री और मैजिशियन सुहानी शाह। सोशल मीडिया पर कई यूजर्स इन दोनों की तुलना को लेकर सही नहीं मान रहे हैं, क्योंकि एक धर्म से जोड़ते हैं, एक शिक्षा से, दोनों अपने जगह सही हैं। हम इसको डायरेक्ट अंधविश्वास नहीं कर सकते हैं और न चमत्कार कर सकते हैं। ये ज्ञान की अनुभूति कर सकते हैं, ज्ञान इनको प्राप्त है। ये कुछ समस्याओं को, एनवायरनमेंट को, सिचुएशन को रीड कर पाते हैं और बता पाते हैं। ये एक मनोवैज्ञानिक रूप से ज्ञान है। इस तरह का इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगे तो आप asit world को सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें और लाइक कर दें। मैं बताऊं कि नई दिल्ली बागेश्वर धाम के पंडित धीरेन्द्र शास्त्री इन दिनों का सुर्खियों में बने हुए हैं। महाराष्ट्र में अंधविश्वास फैलाने के आरोप से शुरू हुए विवाद के बाद पंडित धीरेन्द्र शास्त्री की ओर से भी जवाब दिया गया है। पंडित धीरेन्द्र शास्त्री आखिर कैसे पर्ची, पर्ची के जरिए जरिए लोगों को मन की बात जानते हैं या बता पाते हैं, इसको लेकर सोशल मीडिया पर काफ़ी चर्चा है। यह ज्ञान दिव्य दृष्टि है या कुछ और, इस पर बहस हो रही है। इस पूरे विवाद के बीच मैजिशियन सुहानी शाह भी काफ़ी चर्चा में तेज़ी से वायरल हो रही हैं। सुहानी शाह लोगों को माइंड रीड करके बता देती हैं। सुहानी के भी वीडियो इन दिनों काफ़ी वायरल हो रही है। पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के विवाद के बीच सुहानी न्यूज़ चैनल में आकर के लाइव लोगों को माइंड रीड करके बताया है। सोशल मीडिया पर अलग तरीके से लोगों को हो रही है कुछ सूचनाएँ हासिल। विश्वास है कि चमत्कार है, इस पर सवाल करने पर अनेक प्रकार के प्रश्न खड़ा हो रही हैं। इस बारे में सुहानी सवाल करने पर उनका कहना है कि यह एक कला है और कोई भी सीख सकता है, जबकि धीरेन्द्र शास्त्री जी इसको बालाजी का कृपा और धर्म से जोड़ते हैं। दोनों अपने जगह पर सही हैं। दोनों की आज धरती पर आवश्यकता है, शिक्षा का भी, ये कला की और धर्म की भी। ये लाइफ को बैलेंस करने के लिए बहुत बढ़िया है, लेकिन किसी भी चीज़ को अति करना, उसको गलत ढंग से परोसना ये गलत है। मैं ये नहीं कहना चाहता हूँ कि सुहानी जी या आपका धीरेन्द्र शास्त्री जी इसको गलत तरीके से सौंप रहे हैं। दोनों ही समाज में जागृति फैलाने का काम कर रहे हैं। उस देखने का नज़रिया अलग अलग है। यह एक शिक्षा है। सुहानी बातचीत के दौरान लोगों के मन टटोलती हैं और उसके बाद वही बताती हैं जो व्यक्ति के मन में चल रहा होता है। अब इसको लेकर के सोशल मीडिया पर लोग अपने अपने तरीके से इसको रख रहे हैं। पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के साथ इसकी तुलना भी कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात है कि तुलना किसी व्यक्ति किसी व्यक्ति से नहीं कर सकता है। अगर आज कोई थोड़ा सा मान लीजिए कि अगर पॉजिटिव हो गया है, तो उसको बड़े बड़े पर्सनालिटी तुलना नहीं कर सकते हैं। उससे गुण कुछ हो सकते हैं लेकिन तुलना नहीं कर सकते हैं। जैसे धरती पर आप विचरण करते हैं, कोई एक कण को ले लीजिए दूसरा कण को ले लीजिए, कभी भी एक कण दूसरे कण की बराबरी नहीं कर सकता है। शेप में, साइज में, रंग में, किसी भी तरह से उसकी भिन्नता होगी। योगिता भयान के ने ट्वीट कर लिखा है, योगिता भयान ने ट्वीट कर लिखा है कि सुहानी शाह ने बीते कुछ दिनों में राष्ट्रीय टीवी पर अपनी कला से लोगों के बात पकड़ लेती हैं। लोगों की मन की बात बताना सिर्फ कला है, कोई चमत्कार नहीं। ये स्टडी है, लॉजिक है। माधव दास नाम के एक यूजर ने लिखा कि सुहानी शाह एक मैजिशियन हैं जो आपके दिमाग को पढ़ सकती हैं। वह कहती हैं कि मन में सवाल सोच लो, फिर उसका जवाब देती हूँ। वहीं धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री पहले जवाब लिखते हैं या फिर याचिकाकर्ता को बुलाते हैं और उनके सवाल पहले से ही इस चिट्ठी में होते हैं। कहाँ से हुआ इन दो पहलुओं का मेल? जो भी है, जैसा भी है, लेकिन दोनों इस धरती के लाल हैं और दोनों पर विश्वास करना ही पड़ेगा, क्योंकि सुहानी शाह एक मैजिशियन है, एक उभरती हुई युवा आइकॉन है। दूसरी तरफ धीरेन्द्र शास्त्री भी युवा ही है। आज देखें कि अनेक तरह की बातें, अनेक तरह की साधु संत हमारे बीच आए और कुछ जेल भी गए, कुछ ने अनहोनी भी किया, जिस कुछ ने अनएक्सपेक्टेड काम भी किया, लेकिन धीरेन्द्र शास्त्री अभी उस कैटेगरी में नहीं है और मुझे पूर्ण विश्वास है इन पर कि ये इस तरह की बातें नहीं करेंगे।
सुहानी शाह को भी लेकर के काफ़ी वायरल हो रही हैं और अच्छी बातें हैं। एक प्रेरणा है लोगों के लिए कैसे हम कम शिक्षा प्राप्त करने के बाद भी अगर पॉजिटिविटी हमारे अंदर है तो हम आगे बढ़ सकते हैं। कोई एक काम करके बहुत आगे बढ़ा जा सकता है। इसी प्रकार से धीरेन्द्र शास्त्री भी लोगों के लिए एक मैसेज हैं कि अगर कंसंट्रेशन है, आपके अंदर विश्वास है, पॉजिटिविटी है, तो आप भी आगे बढ़ सकते हैं। किसी ने कहा कि राजस्थानी बेटी सुहानी शाह यह चाहती हैं तो चाहती तो भारत जैसे अंधविश्वास देश में एक महान साध्वी। आप जान सकते हैं कि अगर आज सुहानी शाह की इतनी चर्चा है कि सुहानी शाह चाहती तो उस चमत्कार को, उस मेडिसिन को प्रयोग करके भारत जैसे अंधविश्वासी देश में, अंधविश्वासी देश क्यों कहते हैं, हम बताते हैं कि रात में जब कुत्ता रोने की आवाज़ आता है, वास्तव में कुत्ता रोता नहीं है, ये वैज्ञानिक तथ्य है। कुत्ता अपनी कष्ट को, अपने मौजूद आसपास के साथी को एक हॉल करके, हल्ला करके बुलाने का प्रयास करता है। और गांव घर में आज भी मान्यता है कि कुत्ता रोता है तो अपशगुन होता है। तीन रोटी खाओ और तीन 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 तिगाड़ा काम बिगड़ा जैसी अंधविश्वास, कई अंधविश्वास हमारे देश में हैं। उसी बीच में अनेक साधु संत इसका एक फ़ायदा उठाते हैं और अपना ऐश्वर्य, अपना नाम कमाते हैं। मैं किसी भी साधु संत के बारे में ये नहीं कहना चाहता हूँ, किसी मौलाना के मौलाना के बारे में नहीं कहना चाहता हूँ, लेकिन हमारे देश के जो निवासी हैं काफ़ी अंधविश्वासी भी हैं। तो हम कहना चाहते हैं कि अंधविश्वास देश में एक महान साध्वी बनकर इस हुनर पर धर्म की चाशनी लगाकर करोड़ों अरबों का धंधा कर सकती थी, लेकिन इन्होंने देश को जागरूक किया और इसके लिए इनका शुक्रिया। ऐसे देश की बेटी सुहानी शाह को नमन और आप धीरेन्द्र शास्त्री जी को भी नमन, क्योंकि दोनों एक तरह से कहीं न कहीं पॉजिटिविटी की बात करते हैं, लेकिन दोनों में काफ़ी अंतर है। उस अंतर को समझने और सोचने का क्षमता आप और हम में होनी चाहिए। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छा लगे तो asit world को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। Thank you.